तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आपका स्वागत है Prajapati यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा धांसू होने वाला। मुझे INSTAGRAM पे बहुत सारे कमेंट आए कि सर pubg Sniper के ऊपर वीडियो बनाओ। जो pubg का Sniper होता है उसकी एक्चुअल प्राइस क्या होती है, जैसे ए डब्ल्यू एम का ninety eight, M two four और विन नाइन्टी फोर। विन नाइन्टी फोर के बारे में तो बहुत से लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन जो लोग pubg खेलते होंगे उनको पता होगा। विन नाइन्टी फोर मीरामार में मिलती है, ठीक है। पहले स्कोप नहीं था लेकिन अब स्कोप भी आ गया। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यह जो गन है कब मैन्युफैक्चर हुई थी और जो इसका रेंज है, जो इसका रेंज है यह कितने किलोमीटर तक मार कर सकती है, यानी आप यहां बैठे-बैठे कितने किलोमीटर तक के बंदे को मार सकते हैं रियल में, ठीक है, pubg में नहीं, रियल में। और जो इसकी एक्चुअल प्राइस है क्या है और इसका जो मैन्युफैक्चर है, जब यह मैन्युफैक्चर हुआ था किस सन में हुआ था, आज के इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल से बताऊंगा। और हाँ, आज के इस वीडियो में आपको सिर्फ Sniper के बारे में बताऊंगा। अगर आप कहेंगे तो मैं ए आर की भी वीडियो बना दूंगा, तो प्लीज कमेंट करके बताना। अगर आपको ए आर के ऊपर वीडियो चाहिए तो मैं ए आर के ऊपर वीडियो बना दूंगा। जो उसका रेंज है क्या है, जो उसकी एक्चुअल प्राइस है क्या है और वह मैन्युफैक्चर कहाँ पे हुआ था। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। आपको एक छोटा सा काम करना है। देखो मुझे वीडियो बनाने में यह चीजें सर्च करने में काफी ज्यादा मेहनत लगी है। बस आपको एक छोटा सा काम करना है, वीडियो को लाइक कर देना है। लाइक करने में मात्र एक सेकंड जाएगा, तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और आप इस वीडियो को Share कर देना ताकि और लोग भी इसके बारे में जान पाएं। और आप चैनल Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर देना। और हाँ, आपको नीचे आना कमेंट सेक्शन में एक प्यारा सा कमेंट करना है और आपको यह भी कमेंट करके बताना आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी और आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों 9 फरवरी 2018 का दिन इंडियन गेमिंग कम्युनिटी के लिए बहुत खास दिन है। इसी दिन pubg की शुरुआत हुई थी इंडिया में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जैसा कि मैं आपको पहले भी बताया, चार Sniper के बारे में बताऊंगा। पहला है ए डब्ल्यू एम, दूसरा है एम टू फोर, तीसरा है कार नाइनटी एट, चौथा है विन नाइनटी फोर। और आप मुझे एक चीज कमेंट करके बताना, ठीक है, अभी के अभी कमेंट कर देना, आप लोग भूल जाएंगे। आप इन चारों Sniper में सबसे ज्यादा Sniper मतलब कौन सा Sniper को Use करते हैं और आप यानी फर्स्ट सेकेंड थर्ड कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। तो बात करते हैं नंबर वन से, ए डब्ल्यू एम। दोस्तों यह गन बहुत ही ज्यादा पावरफुल है pubg में भी और असल जिंदगी में भी। अगर आप pubg खेलते होंगे तो आपको पता होगा यह गन सिर्फ आपको एयर ड्रॉप में मिलती है। अगर आप एरंगल खेलेंगे तो जो ड्रॉप आता है, अगर आप फ्लेयर चलाएंगे तो उसमें भी मिल सकती है। जो एयर ड्रॉप आता है, जो सरकारी ड्रॉप आता है, उसमें भी आपको यह मिल जाएगा। जितने लोग भी गेम खेलने के शौकीन हैं, जितने लोग भी स्नैपिंग करने के शौकीन हैं, इसी गन को खोजते हैं। अब दोस्तों अगर बात करें असल जिंदगी की, तो यह असल जिंदगी में बहुत ही ज्यादा पावरफुल गन है। इसका पूरा नाम यानी ए डब्ल्यू एम का पूरा नाम आर्कटिक वारफेयर मैग्नम है। आर्कटिक वारफेयर मैग्नम ए डब्ल्यू एम का फुल नेम। इसे एक ब्रिटिश कंपनी एक्यूरेसी इंटरनेशनल ने बनाया था। इसमें Use होने वाली बुलेट पॉइंट थ्री थ्री एट मैग्नम है, जिसका नाम है पॉइंट थ्री थ्री एट। बहुत से ऐसे लोग होंगे, जितने लोग pubg खेलते होंगे, किनको किनको पता था कि जो इसमें एमओ लगता है यानी जो बुलेट लगती है पॉइंट थ्री थ्री एट की लगती है।
कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनको नहीं पता होगा। इस गन को उन्नीस सौ छियानवे में प्रेजेंट किया गया था, यानी इस गन की शुरुआत उन्नीस सौ छियानवे से हो चुकी थी। अब दोस्तों अगर हम बात करें इस गन की रेंज की, यानी यह गन कितने से कितने दूरी तक मार कर सकती है, तो मैं आपको बता दूं कि यह गन 1500 मीटर से 2475 यानी 250 मीटर तक मार कर सकती है। अगर हम किलोमीटर में देखें तो यह गन डेढ़ से ढाई किलोमीटर की दूरी, इस बीच में कोई भी बंदा रहेगा तो उसको यह बहुत ही आसानी से मार सकती है। ढाई किलोमीटर यानी यार बहुत हो गया, ढाई किलोमीटर, बाप रे। अब दोस्तों अगर हम इस गन के प्राइस की बात करें, यानी अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आपको कितना पैसा देना होगा। अगर डॉलर में बात करें तो आपको सात से आठ हजार डॉलर देना होगा, यानी इंडियन करेंसी में पांच से छह लाख रुपया इस गन के लिए आपको देना होगा अगर आप खरीदना चाहते हैं। Number two, M two four. दोस्तों M two four A W M के बाद दूसरी सबसे पावरफुल स्नाइपर गन है। बहुत से लोग एम टू फोर लेते हैं, बहुत से लोग कार 98 लेते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि कार 98 से पावरफुल एम टू फोर है, ठीक है। अभी आपको इसका डिटेल जानने के बाद में पता चल जाएगा। अगर आप pubg खेलते होंगे तो आपको पता होगा यह ड्रॉप में नहीं मिलती है, रैंडम रैंडम किसी भी जगह पर मिल सकती है, लेकिन इसका कोई भी लोकेशन नहीं है, ठीक है। आप सर्च करते रहेंगे आपको किसी ना किसी जगह पर मिल जाएगी, नहीं तो आप बंदों का किल करेंगे। अक्सर बंदों के पास यह गन रहती है क्योंकि यह बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और एक हेडशॉट में बंदे का खेल खत्म, ठीक है। तो काफी रेयर गन है, काफी कमाल की गन है। दरअसल दोस्तों M two four Remington model seven hundred का दूसरा नाम है। इसे यूएस मिलिट्री ने रखा था और इसे उन्नीस सौ अठासी में, उन्नीस सौ अठासी में प्रेजेंट किया गया था, यानी यह गन एम टू फोर गन उन्नीस सौ अठासी के बाद हमारे दुनिया में आई है। अब दोस्तों अगर बात करें इस गन के वेरिएंट की, तो आपको इस गन में तीन वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। फिलहाल pubg में एक ही है। पहला है M two four A two, M two four A two, दूसरा है M two four A three, तीसरा है M two four E one, E one. यही तीन वेरिएंट है एम टू फोर के। इन सारे गन की लंबाई अभी जो मैं आपको तीनों वेरिएंट बताया 43 इंच से लेकर 46.5 इंच तक होती है, जो इसकी लंबाई है इतने इंच तक होती है। अब दोस्तों अगर बात करें इस गन के मारक क्षमता की, यह गन कितनी दूरी तक मार कर सकती है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह गन 800 मीटर से लेकर 1500 मीटर तक मार कर सकती है, यानी आधा किलोमीटर से ऊपर और डेढ़ किलोमीटर के अंदर कोई भी बंदा रहेगा तो इसको यह बहुत ही आसानी से मार सकती है। उसके पहले भी रहेगा तो मार सकती है, बट जो इसका रेंज है 800 मीटर से 1500 मीटर तक है। और इस गन में 7.62 mm की बुलेट और 0.338 लपुआ मैग्नम एमओ लगती है। अब दोस्तों अगर हम बात करें इस गन की कीमत की, अगर आप इस गन को खरीदना चाहते हैं तो आपको कितना पैसा देना होगा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस गन को खरीदना चाहते हैं तो आपको 4500 से 5000 डॉलर तक देना पड़ सकता है। अगर इंडियन करेंसी की बात करें तो आपको 3 से 4 लाख रुपया इस गन के लिए देना पड़ सकता है। नंबर थ्री, कार 98।
दोस्तों, इस गन का इतिहास बहुत ही लंबा है और pubg में यह गन सभी लोगों का फेवरेट होता है। pubg में यह गन आपको रैंडम किसी ना किसी लोकेशन पे मिल जाएगी, बस आपको सर्च करना है। अक्सर अगर आप बंदों का किल करेंगे तो यह गन आपको उनके डेथ बॉडी में मिल जाएगी। यह गन 1935 यानी वर्ल्ड वार टू से यूज होती आ रही है। दोस्तों, इस गन का पूरा नाम करबाइन 98 कर्जिया कार 98 के बोल सकते हैं आप। इस गन को हिटलर के जमाने में बनाया गया था और इसे वर्ल्ड वार टू में खूब यूज किया गया था। इस गन में 7.6 mm की बुलेट लगती है। अब दोस्तों, अगर हम बात करें इसके मारक क्षमता की, यह कितने दूर तक मार कर सकती है, तो मैं आपको बता दूं कि यह गन 500 से 1000 मीटर तक मार कर सकती है, यानी आधा किलोमीटर से एक किलोमीटर तक यह गन बहुत ही आसानी से किसी भी बंदे का <laughs> खोपड़ी उड़ा सकती है। तो दोस्तों, अब आप यहीं पर थोड़ा सा जजमेंट लगा लीजिए एम टू फोर का 98 में। एम टू फोर का जो मारक क्षमता है 800 से 1500 मीटर है, जो इसकी मारक क्षमता है 500 से 1000 मीटर है। तो pubg में भले ही सेम दिखाया हो, लेकिन असलियत में एम टू फोर का 98 से बेटर है। अब दोस्तों, अगर हम इस गन के कीमत की बात करें तो इसकी असल कीमत 2800 से 3000 डॉलर है, यानी इंडियन करेंसी में आपको इस गन के लिए दो से ढाई लाख रुपए देने पड़ सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं चौथी गन की, जिसके बारे में किसी को शायद पता नहीं होगा, आपने यूज किया होगा, लेकिन यार मतलब कोई जानता नहीं था कि यह भी गन स्नाइपर में आती है, जिसका नाम है विन 94। दोस्तों, यह गन मीरामार में अक्सर मिल जाती है, लेकिन पहले लोग इसको यूज नहीं करते थे। फिलहाल अभी के अपडेट में इसमें स्कोप दे दिया है, ठीक है, यानी ऑलरेडी पहले से स्कोप रहता है वीएसएस की तरह, तो आप विदाउट स्कोप, यानी इसमें ऑलरेडी स्कोप रहता है, तो आप बिना स्कोप के इस गन को उठा सकते हैं। और यह भी गन बहुत ही कमाल की है, यानी मतलब बहुत ही धांसू है। दोस्तों, इस गन का पूरा नाम विंचेस्टर मॉडल 1894 है। यह गन बहुत ही पुरानी है, इसे वर्ल्ड वार वन और टू और कई सारे वार में इस्तेमाल किया गया था। दोस्तों, आज के समय में यह गन हंटिंग के लिए यानी जानवरों का शिकार करने के लिए काफी ज्यादा मशहूर है। बाहर देश के लोग जो हंटिंग करते हैं अक्सर इसी गन का यूज करते हैं। अब दोस्तों, अगर बात करें इस गन की प्राइस की, तो इस गन की प्राइस 1800 से 2000 डॉलर है। अगर हम इंडियन करेंसी की बात करें तो इंडियन करेंसी में एक से डेढ़ लाख रुपए आपको देने पड़ सकते हैं इस गन को खरीदने के लिए। तो फिलहाल दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको यह video pasand आया होगा। और हाँ दोस्तों, आप मुझे एक चीज कमेंट करके बताना, अगर आप pubg खेलते हैं तो आपकी pubg केडी कितनी है और आपको इन चारों स्नाइपर में कौन सा सबसे ज्यादा पसंद है, यानी फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, आपके हिसाब से कौन सी गन किस नंबर पे रहनी चाहिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। लाइक करना, Share करना और मुझे INSTAGRAM पे फॉलो जरूर करना। और हाँ, अगर आपको एआर के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमको जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।